नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत के अंदर बंदूक नियंत्रण कानून क्या है, यानी कि गन लॉ क्या है भारत के अंदर। साथ ही साथ how to acquire gun licence, एक गन लाइसेंस को कैसे आप पा सकते हैं, इस बात को भी हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। और ये टॉपिक हमने क्यों लिया है, क्योंकि अभी हाल ही में अमेरिका के अंदर काफी ज्यादा हिंसक चीजें हमें देखने को मिली हैं, सिर्फ और सिर्फ क्योंकि वहां पर बंदूक जो यानी जो गन लाइसेंस है वो बहुत आसानी से मिल जाता है। हर एक इंसान के पास आप देखेंगे वहां पर आपको बंदूक मिलेगी जो एडल्ट है। और क्योंकि उनके संविधान में यानी अमेरिकी संविधान के अंदर ये लिखा गया है कि आप मतलब वहां के जो नागरिक है वो अपने सेल्फ डिफेंस के लिए बंदूक रख सकता है, वो अपने उस राइट का अधिकारी जो उनके पास जो राइट है उसका यूज करते हुए अपने पास वो बंदूक रखते हैं, जिसके चलते काफी ज्यादा पिछले कुछ 11 से 10 दिनों के अंदर काफी ज्यादा वहां पर खून खराबा देखा गया, जस्ट बिकॉज ऑफ वहां पर इतने सख्त नियम नहीं है गन लाइसेंस को लेने के लिए। लेकिन हम भारत के पर्सपेक्टिव से भी बात करेंगे कि हमारे देश के अंदर कोई गन लाइसेंस लेना चाहे तो वो कैसे ले सकता है और कितने स्ट्रिक्ट कानून है हमारे देश के अंदर। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो आप जाकर वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अमेरिका के अंदर पिछले 11 दिनों के अंदर हमें यह देखने को मिला है कि सामूहिक गोलाबारी में दो घटनाएं हुई। सबसे पहले तो यहां पर एक प्राथमिक विद्यालय यानी कि एक elementary school, छोटे छोटे बच्चे फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये जो बच्चे थे उनकी मौत हो गई। कैसे हो गई? क्योंकि एक बच्चा अपने साथ बंदूक लेके आ जाता है और वहां पर अंधाधुंध तरीके से गोलियां चलानी स्टार्ट करता है और 11 दिनों में ये हादसे हुए जिसमें चलते हुए 30 लोगों की मौत हो गई। और इसको लेकर जो अमेरिकी प्रेसिडेंट है जो बाइडेन, उन्होंने कहा है कि भैया हम जो हैं ये जो गन लॉ हैं इनको थोड़ा सा हम टफ करने वाले हैं, स्ट्रिक्ट करने वाले हैं, ताकि हर किसी को गन ऐसे ना दे दी जाए, गन लाइसेंस हर किसी को ऐसे ना मिल जाए। खैर इसको जान लेते हैं कि अमेरिका में क्या हुआ। देखिए, कुछ पिछले हफ्ते टेक्सास के अंदर ये एक हादसा में देखने को मिला था, टेक्सास के उवाल्दे में, यानी एक प्राइमरी स्कूल के अंदर, elementary school के अंदर अठारह वर्षीय अठारह वर्षीय यानी अठारह साल का एक लड़का 19 छात्रों को और दो शिक्षकों को गोली मारकर उनकी हत्या कर देता है। देखिए, 18 साल का एक बच्चा, 19 छात्र, ये 19 छात्र elementary school यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड छोटे छोटे बच्चे थे, उनको गोली मारकर हत्या कर देते हैं। ये हो गया। बुधवार को ओक्लाहोमा में टुलसा में एक बंदूकधारी ने अस्पताल में 4 लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी और फिर खुद को गोली मार दी।
इससे पहले जहां पर यह बात करें, ये 18 वर्ष का जो बच्चा है ये भी खुद मर जाता है इसके अंदर। इससे पहले 14 मई को न्यूयॉर्क के बफेलो में सेना की वर्दी पहने 18 वर्षीय श्वेत हमलावर ने एक सुपरमार्केट में, ये देखिए श्वेत जो हमलावर है वो मेरी कोई यहाँ पर नहीं है, कोई आप कहें कि रंग भेद करके, भाई आप जाके एनबीटी के ऊपर जाके नव भारत में जाकर आप ये चीजों को ले सकते हैं, क्योंकि वहीं से मैंने इनको उठाया है। खैर इन्होंने भी डिस्क्लेमर डाला, ये आर्टिकल एजेंसी फीड से ऑटो अपलोड हुआ है, इन्होंने भी डिस्क्लेमर डाला कि भाई इन्होंने कहां से लिया, तो मैं सारा क्रेडिट यहां देता हूं, ये अपना क्रेडिट किसी और को दे रहे हैं। तो यहां पर इन्होंने बोला कि 18 साल का एक लड़का जो वर्दी पहन लेता है सेना की, वो एक श्वेत हमलावर सुपरमार्केट में गोली मारी करता है और वहां पर 10 लोगों की उसके अंदर हत्या हो जाती है, 3 लोग इसके अंदर घायल हो जाते हैं। और अधिकारियों ने कहा कि एक नस्ली भावना से, यानी काले गोरे की भावना से प्रेरित ये एक हमला था। फिर इसके बाद अमेरिकी, अमेरिका के लगभग सभी बड़े समाचार चैनलों ने बाइडन का संबोधन प्रसारित किया। व्हाइट हाउस ने कहा कि राष्ट्रपति गोलाबारी की इस दुखद घटनाओं पर राष्ट्र को संबोधित करेंगे और बंदूक की जो हिंसक रूपी महामारी को रोकथाम के लिए कांग्रेस में कानून पारित करने के लिए वो आह्वान करेंगे जो हर दिन लोगों की जान ले रही है। अब यहाँ पर आने वाले टाइम में देखते हैं कि कैसे कानून या कैसे नियम निकल कर सामने आते हैं अमेरिका में। और अब आपको एक कुछ आंकड़े प्रस्तुत करता हूं। देखिए, अमेरिका में वर्ष 2020 में कुल 24,576 हत्याएं दर्ज की गई, जिनमें से लगभग 80%, 79% यहाँ पर बोला गया मौतें जो गोलाबारी की वजह, मतलब कि यहाँ पर फायर आर्म यानी बंदूक से गोली चलाने से, इनकी वजह से झड़प होने से मौतें हुई हैं। और अमेरिका में जो शस्त्रों का नियम है यानी रेगुलेशन है वो कैसे रेगुलेट किया जाता है, देखिए यहाँ पर आपको समझना है कि यूएस के अंदर जो है एक shared authority between federal, state and local, इनके द्वारा जो है ये फायर आर्म्स, ये जो बंदूक नियम है, रेगुलेशन है, इनको चलाया जाता है। और यहाँ पर अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय ने यह माना था कि अमेरिका के संविधान, उसमें दूसरा संशोधन जिसमें बोला गया था कि आप सेल्फ डिफेंस के लिए हथियार रखने और धारण करने का आपको अधिकार की रक्षा करता है, मतलब अधिकार है वहां पर, राइट है, आप बंदूक रख सकते हैं। जबकि संघीय न्यायालय ने, जो फेडरल कोर्ट है, उन्होंने बोला था कि ये जो संभावित उल्लंघन के संदर्भ में तर्क दिया था कि संघीय जो फेडरल है, जो राज्य यानी स्टेट है और जो लोकल है, इस नियम के अधिकार को बाधित करते हैं। मतलब ये कई कई बार ऐसा होता है कि वहां पर ऐसे नियम लगा देते लगा दिए जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि वहां पर 50 राज्य हैं और ये 50 राज्य मिलकर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका बनाते हैं और हर एक राज्य का अपना अपना एक नियम चलता है। तो ये बोला गया कि वहां के नियम अलग बनते हैं। जो यहाँ पर संविधान में जो बोली गई थी सेकेंड अमेंडमेंट में कि आत्मरक्षा के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए अपने पास बंदूक रख सकते हैं, तो ये ऐसे नियम बना देते हैं कि वो रखने नहीं देते, तो कहीं ना कहीं बोलते हैं कि वो अधिकार को बाधित करते हैं।
खैर, अब बात बात कर लेते हैं कि भारत के अंदर कैसे कानून है गन लॉ को लेकर। हमारे देश के अंदर देखिए बहुत स्ट्रिक्ट कानून है और आने वाले टाइम में अभी क्या है 2019 के अंदर एक एक्ट अमेंडमेंट भी किया गया जिसके चलते कानून को ये जो आर्म्स एक्ट है इनको और ज्यादा स्ट्रिक्ट कर दिया गया। लेकिन बावजूद इसके हम देखते हैं कि भारत में कैसे इलीगल तरीके से इलीगल वेपन आते हैं हमारे देश के अंदर। क्योंकि अभी पंजाब के अंदर सिद्धू मूसेवाला जो सिंगर थे, बहुत बड़े गायकार थे, उनकी मृत्यु जैसे होगी ए के फोर्टी सेवन लेकर आए हुए थे। अरे आप देखिए कस्टम से आप दुबई से जाकर आप अवैध रूप से सोना नहीं ला सकते, आप बंदूक लेके कैसे भारत के अंदर आ चुके हैं। ए के फोर्टी सेवन, ए के फोर्टी सेवन जो रशियन मेड एक हथियार है, उसकी किसी ऐसे इंसान के पास उसको पाना जो खुले आम पंजाब में खुले आम गोलियां चला रहा है <clears throat> सॉरी, तो वहां पर आप देखिए कैसे इसको हम समझेंगे कि हमारे देश के अंदर कैसे इलीगल तरीके से बंदूक आ रही है। खैर, हम बात कर लेते हैं कि what is the Indian arm act. देखिए हमारे देश में एक एक्ट चलता है, the Indian arm act was passed back in 1959, 1959 में ये पास किया गया था, जो कंट्रोल करता है जिसके पास भी ये अधिकार, मतलब कि एक्विजिशन यानी किसी के पास ये हथियार होना, पोसेशन, सेल, बेचना, परचेज करना, मैन्युफैक्चर करना, ट्रांसपोर्ट करना, इंपोर्ट करना, एक्सपोर्ट करना, लाइसेंस होना, इन सब चीजों को इस एक्ट के अंदर डाला गया है। अब 2016 की जनसंख्या आंकड़ों के अनुसार अगर हम बातें, अप्रोक्सीमेट हर 100 में से 5 के पास आपको एक लाइसेंस यानी country on fire arm making India 120th most armed country, यानी हर 10 में से 5 के पास आपको हथियार मिलेगा। और ये एक डेटा हमें बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में 12 लाख एक्टिव फायर, मतलब कि 12 लाख एक्टिव फायर आर्म, यानी कि उनके पास गन लाइसेंस है, 12 लाख लोगों के पास एक्टिव है ये। अब I am H E के डेटा के अकॉर्डिंग 2016 में यह बताया गया था भारत के अंदर 26,500 डेथ हुई, जो पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पे आती है, मोस्ट नंबर। ये कैसे हुई? फायर आर्म की वजह से, यानी कि gun fight की वजह से ये डेथ हुई है। ये कहां पर हम आते हैं? हम आते हैं यूनाइटेड स्टेट नंबर 1 पे आते हैं, ब्राजील सेकंड नंबर पे आते हैं और थर्ड नंबर पे हम आ जाते हैं। इतनी ज्यादा death. According to the arm act, carrying weapon is punishable act, मतलब कि अगर आप हमारे आपके पास हथियार है, आप उसको कैरी कर रहे हैं, तो ये एक पनिशेबल एक्ट है, आपको जेल हो सकती है, फाइन हो सकता है, या फिर दोनों ही चीजें हो सकती हैं। फायर आर्म्स, क्योंकि अभी आपने देखा था कि जैसे जो मुंबई में कौन था उनका, संजय दत्त, उनके ऊपर कैसे ए के फोर्टी सेवन जब उनके पास पाई गई थी, शायद ए के फोर्टी सेवन थी या जो भी थी, उनके पास जैसे वो इलीगल वेपन पाया गया था, उनकी कैसे जीवन बीतता है इस कोर्ट कचहरी में उनको सजा होती है और बहुत ज्यादा एक तरीके से उनको बहुत चीजें सहनी भी पड़ती हैं।
अब फायर आर्म और weaponry can only be possessed after acquiring a licence by concern district authority. अगर आपको लेनी है बंदूक तो आप एक लाइसेंस लीजिए, लाइसेंस के अकॉर्डिंग जो है आप अपने पास बंदूक रख सकते हैं। The act also state that sharp object जो होते हैं ना, चाकू हो गए, तलवार हो गई, वो शार्प ऑब्जेक्ट होते हैं, such as knife, swords over nine inches, जिनकी लेंथ जो है वो नाइन इंचेस से ज्यादा होती है, उनको भी एक लाइसेंस की जरूरत पड़ती है यहाँ पर। The arm act was further amend, 2016 में इसमें अमेंडमेंट किया गया इस एक्ट के अंदर, जिसमें कहा गया कि person applying for arm licence are required to undergo arms and ammunition safety training course. जब कोई भी इंसान यहां पर एक लाइसेंस के लिए अप्लाई करता है तो वो एक ट्रेनिंग के लिए उसको जाना पड़ेगा, which include having basic knowledge of the arms and ammunition, उसके पास हथियारों की एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, सेफ हैंडलिंग, उनकी टेक्निक, इनके बारे में सब उनको पता होना चाहिए। Following which the concerned authority can issue the licence within the sixty days. फिर क्या होगा, जो अथॉरिटी उसको लाइसेंस प्रोवाइड करने वाली है ताकि 60 दिनों में उसको लाइसेंस प्रोवाइड कर दे। अब यहां पर एक और एक्ट में इसमें मतलब कि इस एक्ट के अंदर एक और अमेंडमेंट होता है, 2019 अमेंडमेंट। इसमें क्या किया जाता है, इनका काम इस एक्ट, इस अमेंडमेंट का मेन पर्पस ये होता है कि जितने भी लाइसेंस दिए गए हैं उनके अंदर कमी लाई जाए, that the person can possess, जिसके पास भी लाइसेंस है उसको उसके अंदर कमी लाया जाए, रिड्यूस किया जाए उसको। It also purpose strict punishment for possession of illegal firearms, जिनके पास भी इलीगल वेपन पाया जाएगा उनके ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाएंगे, इंक्लूडिंग दी, अगर देखिए कोई भी गन फायर के अंदर इन्वॉल्व होता है, gun fight के अंदर इन्वॉल्व होता है, उनके ऊपर पहले क्या होता था कि उनको कुछ सजा दे दी जाती थी, टू इयर्स, दो साल के लिए एक लाख रुपया उनके जुर्माना, या फिर दोनों ही हो जाते थे। अब ये बिल क्या कहता है कि भैया बिल ने कहा कि पूरी उम्र के लिए लाइफ इंप्रिजनमेंट, मतलब कि एक ता उम्र के लिए आपके आपके ऊपर इलीगल वेपन रखने के ऊपर आपको पनिशमेंट दी जा सकती है, ये बात बोली गई। अब कौन ले सकता है गन भारत के अंदर? अकॉर्डिंग टू 1959 एक्ट, इसमें बोला गया कि भाई यहां पर दो तरीके से हथियारों को कैटेगराइज किया गया है। एक होता है पीबी यानी कि प्रोहिबिटेड बोर, और एक होता है नॉन प्रोहिबिटेड बोर। बोर का मतलब होता है कि जो छल्ला आप देखते हैं, जो गोली आप देखते हैं, उसके डायमीटर से होता है। कोई एक बड़ी डायमीटर की होती है, एक छोटा डायमीटर की होती है। According to the chapter two और chapter three of this act, जो सिविलियन है can apply for possession of NPB, वो अप्लाई कर सकते हैं मतलब कि अपने पास एनपीबी रखने के लिए, विच इंक्लूड जो गन ऑफ कैलिबर जिनकी 0.35, 0.32, 0.22, 0.380, जिनकी जो बंदूक की जो जो बुलेट होती है उनका डायमीटर यहाँ पर आपके सामने लिखा है, इनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जो प्रोहिबिटेड बोर होती है वो इंक्लूड पिस्टल आती है जिसके अंदर नाइन एम एम और हैंडगन आ जाती हैं of calibre point three two, point four five five and calibre point three zero three rifle आ जाती है, एज वेल एज ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक गन्स भी इसके अंदर आ जाती हैं। वाइल एनपीबी जो है यानी नॉन प्रोहिबिटेड बोर होती है वो can be possessed by any civilian, भारत का कोई भी नागरिक उसे ले सकता है। PBs are usually issued to defence, defence personnel को दी जाती है। PB are also issued to people who are facing, जिनको बहुत ज्यादा थ्रेट है, कोई उनको जान से मारने की धमकी है, उनकी जान को बहुत ज्यादा खतरा है, तो उनको भी ये पीबी मतलब कि प्रोहिबिटेड बोर ये जो बंदूक है रखने की अनुमति दी जा सकती है। और live live in terrorist prone prone area, मतलब कि जहां पर टेररिस्ट का बहुत ज्यादा खतरा है वहां पर भी पीबी जो है वो अलाउड की जाती है लोगों को। अब how to acquire gun licence, कैसे ले सकते हैं gun licence? In India gun are only issued three purpose, self defence के लिए, क्रॉप प्रोटेक्शन के लिए और स्पोर्ट्स के लिए, यानी आप खुद के बचान, अपने बचाव के लिए, फसल के लिए और खेलों के लिए। Where sufficient proof is required the former, मतलब कि मतलब यहां पर जो सेल्फ डिफेंस है उसके लिए तो बहुत ज्यादा आपको चीजें प्रोवाइड करवानी पड़ेंगी कि आप बताना चाहते हैं कि आपको खतरा है, आप सेल्फ डिफेंस के लिए रहे हैं। In order to acquire a gun licence one need to be above the age of 21, 21 साल का होना होगा, 21 साल से ऊपर की एज होनी चाहिए। The first step include filling an application, application भरी है, which include queries regarding the person's past criminal behaviour. अब यहां पर आपके पास्ट क्रिमिनल बिहेवियर को जांचा जाएगा कि भाई आपने कोई अपराध किया था नहीं किया था। तकरीबन पांच साल का, पांच साल का आप डेट, आपका डेटा खंगाला जाएगा। Information such as identification, identity proof, residence proof, age proof, proof of education, residence proof, four photograph, last three years income income tax return are also required to submit it. ये सब चीजें देनी होंगी। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, बैकग्राउंड चेक किया जाता है जिसने एप्लीकेशन भरी है पुलिस के द्वारा, साथ ही साथ उनके फैमिली को भी इंटरव्यू किया जाता है, पूछा जाता है कि किस लिए चाहिए होती है। Once the applicant get approved, एक बार जब उसको अप्रूव मिल जाता, मिल, जा, मिल जाता है, the person is required to undergo arms training, फिर उसको एक ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है जिसके अंदर सारी चीजें बताई जाती है सेफ्टी से रिलेटेड। फिर वहां पर following which the licence is obtain, the licence has to be renewed every three year as well. वहां पर हर तीन साल के बाद उसके लाइसेंस को रिन्यू किया जाता है। अब आज की डेट में उसे पांच साल कर दिया गया है। Though India boast in of extremely stringent gun law, हमारे देश के अंदर बहुत स्ट्रिक्ट गन लॉ है। Some exemption have also been given to certain communities, और हमारे देश के अंदर आपको देखने को मिलेगा कुछ कम्युनिटीज ऐसी हैं जो यहाँ पर हम उनको छूट प्रोवाइड करते हैं, उनको लाइसेंस वैसे ही यानी बिना लाइसेंस के ही उनको बंदूक रखने का अधिकार होता है, जैसे कोडवाज है। एंड यहाँ पर एक तरीके से देखिए एक ग्रुप है क्रुक इन कर्नाटका में, जिनको बंदूक रखने का अधिकार है बिना लाइसेंस के। क्यों? क्योंकि उनके वो कल्चर में आता है। और हमारे देश के अंदर जैसे हमें बोला गया है कि एक सेक्युलर हमारा संविधान जो यहाँ पर प्रोवाइड करता है कि आप अपने धर्म को मान सकते हैं, अपना सकते हैं, कोई भी धर्म प्रचार प्रसार कर सकते हैं आपके कल्चर के लिए। तो वहां पर जब उनका कल्चर की बात आती है तो फंडामेंटल राइट की बात आ जाती है। फंडामेंटल राइट की बात आ जाती है तो, तो उनको ये सब चीजें लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती। क्योंकि अब आपने देखा होगा सिख कम्युनिटी को जिनके कृपाण रखने की उनको अनुमति दी गई है, तो ये सब चीजें होती हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दी हैं कि हमारे देश के अंदर एक arm Act 1959। अब देखिए इसका उद्देश्य क्या होता है कि जिसके पास भी गोला बारूद, उनके अधिग्रहण, कब्जे, निर्माण, बिक्री, आयात, निर्यात और उनके परिवहन संबंधी इन सब चीजों को इसके अंदर शामिल किया गया। ये तमाम बातें मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि 21 साल उसकी एज होनी चाहिए जो भी कर रहा है, और जो भी एप्लीकेंट है उसके 5 साल पहले की सारी चीजों को मापा जाएगा कि मतलब जाना जाएगा कि उसने कोई हिंसा की, कोई नैतिकता से जुड़े, कि भाई उसने कोई मोरालिटी से रिलेटेड कोई ऑफेंस किया है नहीं किया है, इन सब चीजों को छांगा जाएगा, मतलब छांगा क्या, उनको जांचा जाएगा। और अनयूजुअल माइंड, अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए। और देखा जाएगा कि अगर उसको बंदूक दी जाती है, बंदूक का लाइसेंस दिया जाता है, तो उससे सार्वजनिक सुरक्षा या शांति के लिए खतरा तो नहीं होगा इससे। उस अब देखिए ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए संपत्ति योग्यता, कहते हैं कि आपके पास इतनी प्रॉपर्टी होनी चाहिए तभी आप बंदूक का लाइसेंस ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। संपत्ति योग्यता यानी प्रॉपर्टी जो रिलेटेड है, बंदूक लाइसेंस प्राप्त करने के लिए कोई मानदंड नहीं है, कोई क्राइटेरिया नहीं है आपके पास कितनी प्रॉपर्टी है या, या है या नहीं है। आप एक्वायर कर सकते हैं गन लाइसेंस को, बशर्ते कि आपको प्रोवाइड कर दी जाए। इतना आसान नहीं होता, ये भले यहाँ पर लिखा हुआ हो। देखिए एक बार जो एप्लीकेंट है उसने लाइसेंस के लिए एप्लीकेशन भरिया, भरा, भराने के बाद जो है वो होम मिनिस्ट्री जो है वो निकटतम पुलिस स्टेशन के प्रभारी यानी कि जो इंचार्ज होगा आपके नजदीक के जो एरिया के पुलिस स्टेशन का, वो एक निर्धारित समय के भीतर पूरी जांच करने के बाद जो एप्लीकेंट है उसके बारे में एक रिपोर्ट तैयार करेगा और फिर वो साइन करता है। तो साइन करने के बाद वहां पर गन लाइसेंस प्रोवाइड करवाया जाता है। अधिनियम के अन्य जो विशेषताएं हैं, देखिए जो निषिद्ध हथियार हैं, जैसे उन हथियारों के रूप में परिभाषित करते हैं जो कोई हानिकारक तरल या गैस छोड़ते हैं, या फिर एक ऐसे हथियार जिन्हें चलाने के लिए ट्रिगर दबाने की आवश्यकता होती है, उनको एक तरीके से प्रोहिबिटेड आर्म कहा गया है, ये रखने की अनुमति नहीं है। फसल की सुरक्षा या खेल के लिए कम से कम 20 इंच से बैरल के साथ चिकनी बोर गन के उपयोग की अनुमति देता है। किसी भी संस्था को, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी बंदूक को बेचने, उसको ट्रांसपोर्ट करने की अनुमति नहीं देता जिस पर मैन्युफैक्चर का नाम नहीं है, मैन्युफैक्चर का कोई नंबर नहीं है, या फिर कोई भी उसके अंदर मोहर नहीं लगी हुई है, कोई पहचान नहीं है, तो आप उसको ट्रांसपोर्ट, उसको बेच नहीं सकते हो।
अब यहाँ पर अमेंडमेंट किया गया था इस एक्ट के अंदर। 2016 में मैंने आप लोगों को बताया है कि 2016 में अमेंडमेंट एक्ट हुआ, 2019 का भी अमेंडमेंट एक्ट मैंने आप लोगों को बताया। 2019 का जो अमेंडमेंट एक्ट हुआ है जिसका मेन पर्पस ये है कि जो खरीद की गई है उसको रोकने वाली बंदूकों की संख्या पहले तीन अलाउड हुआ करती थी, उसको घटाकर दो कर दिया गया। मतलब तीन टाइप की बंदूक आप रख सकते थे, लेकिन अब वो दो कर दी गई है। और इसका मेन पर्पस यही है कि लाइसेंस को कम किया जाए, यानी कि जिन लोगों के पास लाइसेंस है उसमें कमी लाई जाए। लाइसेंस की वैधता को तीन साल से बढ़ाकर पांच साल कर दिया गया है। और यहाँ पर सामाजिक सद्भाव सुनिश्चित करने के लिए लाइसेंस प्राप्त हथियारों के उपयोग को कम करने के इसमें मेन फोकस इसमें किया जाएगा। सजा क्या है? देखिए, बिना लाइसेंस के प्रतिबंधित अगर आपके पास कोई गोला बारूद, कोई भी हथियार अगर आपके पास से मिलता है तो यहाँ पर जुर्माने के साथ साथ आपको सात से लेके चौदह साल के बीच में बढ़ा दिया गया। बिना लाइसेंस के बंदूक की एक श्रेणी को दूसरी श्रेणी में कन्वर्ट करना है, आपने किसी लाइसेंस की बंदूक ली, मतलब कि आपने कोई भी बंदूक ली, आप उसे दूसरी बंदूक के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं, तो भैया आप ऐसा नहीं कर सकते हो। गैर कानूनी निर्माण, मैन्युफैक्चर करना, उसकी बेचना, उसका ट्रांसपोर्ट करना, कम से कम सात साल की सजा है। और ये सात साल की सजा इसको आजीवन कारावास तक भी बढ़ाया जा सकता है। इस एक्ट के अंदर ये भी ला दिया गया है, इस अमेंडमेंट एक्ट के अंदर, इस माने कि इस अधिनियम के अंदर जो संशोधन किया गया है उसके थ्रू इतना भी कर सकते हैं कि ताउम्र के लिए जेल में रख सकते हैं, साथ ही साथ जुर्माना जो होगा वो अलग होगा। आगे की राह क्या है? देखिए, एक तरीका यह है कि सख्त बंदूक नियंत्रण लागू किया जाए, सख्त रूप से प्रतिबंधित किया जाए कि कौन हथियार रख सकता है, खरीद सकता है, उसका मालिक कौन होगा। इस संबंध में अमेरिकी कानून काफी ज्यादा लचीला और उदार है। वो हर किसी को जो अठारह साल का हुआ उनको बंदूक पकड़ा देते हैं क्योंकि उनका राइट वो मानते हैं। भारत में, भारत को भी बंदूक के अधिग्रहण और कब्जे से संबंधित कानून की समीक्षा करने और उन्हें सख्त करने की आवश्यकता है। ये रियलिटी में बहुत ज्यादा जरूरत है। ये तो मैंने आपको लाइसेंस से रिलेटेड चीजें बताई, अनलाइसेंस वाली यानी इलीगल बंदूकें तो पता नहीं लोगों के पास कितनी होंगी, उनका तो कोई डेटा ही नहीं है यहाँ पर। अब ये चीजें आपको जाननी होगी। जैसे पंजाब में डेथ की, डेथ हुई है, पंजाबी सिंगर जो थे सिद्धू मूसेवाला, उनको जैसे ए के फोर्टी सेवन जो गनधारी थे उनके पास ए के फोर्टी सेवन थी। अब सबसे बड़ा सवाल उठता है ए के फोर्टी सेवन आ कैसे गई? ये एक काफी एक सीरियस इशू है। लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के पीछे मतलब कितना ज्यादा कोई तो कोई वहां पर आपको जवाबदेही तय करनी होगी। इससे कितना ज्यादा लॉ एंड ऑर्डर डिसऑर्डर, मतलब कि उनके अंदर लॉ एंड ऑर्डर कितना ज्यादा यहाँ पर तहस नहस हो रहा है, तो ये चीजें देखनी होगी। उम्मीद करना हो कि आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, कैसे गन जो लाइसेंस है वो आप एक्वायर कर सकते हैं। खैर इतना आसान नहीं है, ये चीजें मैंने आपको बताई तो हैं, ये बेसिक क्राइटेरिया है, लेकिन मिलती नहीं है गन। ये अच्छी चीज है क्योंकि हर किसी को अगर गन प्रोवाइड कर दी जाएगी तो यहाँ पर हर कोई मतलब छोटी सी बात हुई, गन निकाल ली, एक दूसरे को मार दिया, जैसे अमेरिका के अंदर चल रहा है, वो सब चीजें कॉमन हो जाएंगी हमारे देश के अंदर। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। समझ में आई हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ ज़्यादा पसंद आए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you.